नमस्कार दोस्तों, बीसी यानी Bollywood chaloge में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सलमान खान की सबसे बड़ी movie जिसका नाम है टाइगर जिंदा है के box office collection और वर्ल्ड वाइड Collection के बारे में, और इसी के साथ हम ये भी चर्चा करेंगे क्या इसका रिकॉर्ड PATHAAN movie ने तोड़ा है कि नहीं। तो चलिए दोस्तों, बगैर किसी देरी के video करते हैं स्टार्ट। मैं हूं आपका साथी रोहित त्रिपाठी। देखा जाए दोस्तों, सलमान खान की अब तक के सबसे बड़ी movie है टाइगर जिंदा है। अगर इसके हम box office collection के बारे में बात करें तो इस movie ने box office collection किया था 340 करोड़ का लगभग। और कहीं हम इसके वर्ल्ड वाइड Collection की बात करें तो वर्ल्ड वाइड Collection इसका हुआ था पाँच सौ उनसठ करोड़ रुपए। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए इस movie ने साढ़े पाँच सौ करोड़ का आंकड़ा क्रॉस कर डाला था और ये movie सलमान खान की सबसे बड़ी हिट movie साबित हुई थी। वहीं अगर हम पठान के Collection के बारे में बात करें तो पठान movie ने जहां अब तक के यानी कि आठवें दिन box office collection किया है साढ़े तीन सौ करोड़ का लगभग। जी हां दोस्तों, इस movie ने तीन सौ उनचास करोड़ रुपए का box office collection कर लिया है और इसका वर्ल्ड वाइड Collection अब तक हो चुका है 636 करोड़ के लगभग। उस हिसाब से इस movie ने सलमान खान की movie को पीछे छोड़ दिया है और शाहरुख खान की movie पठान बन गई है इस मामले में सलमान खान की movie से आगे। दोस्तों, आपको कैसी लगी हमारी video कमेंट में हमें ज़रूर बताइए और साथ में ये भी बताइए कि आपको एक था टाइगर movie अच्छी लगी थी कि पठान movie अच्छी लगी थी। इन दोनों में से कौन सी movie आपको सबसे ज़्यादा पसंद है ये भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो दोस्तों, मिलते हैं हम आपसे अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।